गुरुवार सुभा कोलकाता से घर लोटने के बाद माल्दा के एक व्यफसाई दमपती आचमबीत हो गए घर में किसी के भी ना रहने का फायदा उठाते हुए कुछ चोड़ों ने एक दुसाशिक चोड़ी को अंजाम दिया ये घर्टना माल्दा के गोएसपुर विद्यासागर पल्ली इलाके में घर्टी जानकारी के अनुसार कि शोड़ अगरवाल और रेनु अगरवाल विद्यासागर पल्ली के एक मकान में रहते हैं दोनों ही पेशे से व्यापसाई है वोई बिचले साथ तारिक को व्यापसाई के सिलसिले में कोलकाता गए हुए थे और जब गुरुवार को घर लोटे और घर के अंदर गए तो घर के अस्त व्यास्त हाल को देखकर हैरान रह गए तुरंद घटना की जानकारी इंगलिश पामेंट अट्टा का पास अलोग कादीक ठाका मुटा मुटी दौस भूरीर मोत निल्वाइन ना